हेलो दोस्तों, कैसे आप सब लोग। मैं हूं GAURAV KUMAR GUPTA। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपकी वीडियो के अंदर कोई भी लाइक या डिसलाइक करता है उससे आपकी वीडियो के अंदर उसका क्या इंपैक्ट पड़ता है, क्या इफेक्ट पड़ता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं। दोस्तों कल जो मैंने वीडियो अपलोड करी थी उसमें मेरे एक सब्सक्राइबर ने मुझे कमेंट किया था, एक लंबा चौड़ा कमेंट था। उसने बोला कि सर मैं एक नया यूट्यूबर हूँ, ऐसे में मेरे वीडियोज़ के अंदर बहुत कम व्यू आते हैं और मेरा एक हेटर है जो मेरी वीडियो को बार बार डिसलाइक करता है। तो जब भी मैं कोई भी वीडियो यूट्यूब के अंदर अपलोड करता हूँ तो वो चार पांच मोबाइलों से मेरी वीडियो को डिसलाइक कर देता है और उसमें निगेटिव कमेंट कर देता है। इससे मेरा जो चैनल है वो ग्रो नहीं हो रहा है। तो आज के इस वीडियो में इसके बारे में कंप्लीट जानकारी लेंगे, तो आप इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि अगर आपकी वीडियो के अंदर कोई भी व्यक्ति आपकी वीडियो को लाइक करता है या डिसलाइक करता है उससे आपकी वीडियो के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती या उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है। ये मानिए कि अगर कोई व्यक्ति आपकी वीडियो को देख रहा है तो वो सिर्फ एक थॉट बता रहा है, उसको ये वीडियो पसंद आई है कि नहीं पसंद आई है। इससे आपके चैनल पे या फिर आपकी वीडियो पे कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। जैसे क्या होता है, मान लो आपकी वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा डिसलाइक आ गए हैं तो उससे क्या होता है कि यूट्यूब की जो टीम है वो आपकी वीडियो को चेक करती है कि यार इसके अंदर बहुत डिसलाइक है, तो क्या इसने कम्युनिटी गाइडलाइन का रूल ब्रेक किया है या फिर कुछ गलत इसने किया है, तो वो मैनुअली चेक करते हैं। यहाँ पे आर्टिफिशियल का कोई भी रोल नहीं है। तो यहाँ पे मैनुअली यूट्यूब की टीम चेक करती है कि आपकी वीडियो के अंदर कोई जो आपने उसका कम्युनिटी गाइडलाइन है उसको ब्रेक तो नहीं किया है या फिर आपने उसके रूल को फॉलो किया है या नहीं किया है। अगर आपने कुछ गलती की है तो वो आपकी वीडियो को वहां से हटा देता है या फिर आपको कम्युनिटी गाइडलाइन का एक स्ट्राइक दे देता है। लेकिन आपने अगर वीडियो में कोई गलती नहीं की है तो आपका वीडियो बिल्कुल सेफ है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होती है। हाँ, लेकिन ये हम मान सकते हैं कई बार क्या होता है कि ऐसा नहीं है कि जितने भी एम्प्लॉय हैं यूट्यूब टीम के अंदर तो वो सारे एक्सपीरियंस होते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि कुछ नए लोग आपका वीडियो को रिव्यू करते हैं और वो आपकी वीडियो को टेक डाउन कर देते हैं। लेकिन इसके बाद आपको अपील का ऑप्शन आता है, तो अगर आप अपील करते हैं तो फिर से कोई दूसरा व्यक्ति या कोई दूसरी टीम चेक करती है कि यार इसने क्या वाकई में अपील जो कि इसने किया है तो क्या गलती से हमने इसकी वीडियो को टेक डाउन कर दिया है। तो जब देखते हैं कि इसने गलती नहीं की है तो आपका वीडियो फिर से वापस कर दिया जाता है, आपका स्ट्राइक हटा लिया जाता है। तो ये सिंपल सा है कि आपकी वीडियो को कोई भी लाइक या डिसलाइक करे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो दोस्तों होता क्या था, 2020 के पहले जब भी आप किसी की वीडियो को लाइक करते थे या डिसलाइक करते थे उन दोनों का काउंट दिखाई देता था। तो होता क्या था, कई बार बहुत सारे जो लोग होते थे, आपके व्यूवर्स होते थे जो आपकी वीडियो को देखते थे, तो वो देखते थे कि यार इस वीडियो के अंदर बहुत ज़्यादा डिसलाइक है, तो वो आपकी वीडियो को वहाँ पे वो भी डिसलाइक कर देते थे या फिर वहाँ से हट जाते थे। तो ये चीज़ यूट्यूब को समझ में आई कि यार यहाँ पे क्रिएटर का बड़ा नुकसान हो रहा है, इसलिए अब आप किसी की भी वीडियो को लाइक करते हो तो वो लाइक तो दिखता है कि कितने काउंट हुए, लेकिन डिसलाइक जो होता है उसका काउंट ही यूट्यूब ने हटा दिया। तो ये एक अच्छा सॉल्यूशन था यूट्यूब की तरफ से, जिससे जो क्रिएटर है उनका मोटिवेशन बना रहे, वो अच्छे तरीके से काम करते रहे। तो ये बड़ी अच्छी चीज़ थी। अब यहाँ पे इसका सॉल्यूशन क्या है, जैसे आपकी वीडियो के अंदर कोई गलत गलत कमेंट कर रहा है तो यूट्यूब के अंदर ऐसा अभी कोई भी फीचर नहीं है जिससे आप किसी भी व्यक्ति को यूट्यूब के अंदर ब्लॉक कर सकते हैं। मतलब आप चाहते हो कि यार आपका कोई रिश्तेदार है या दोस्त है तो आप उसको ब्लॉक कर दो कि आपका जो जो भी कोई वीडियो डालो या चैनल आपका वो देख ही ना पाए, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है।
आप किसी को भी ब्लॉक करते हैं तो ब्लॉक का मतलब होता है कि आप वहां पे उसे इस तरीके से ब्लॉक कर रहे हैं कि वो आपके चैनल पे कमेंट नहीं कर पाएगा। लेकिन अगर आप उस व्यक्ति को ब्लॉक करते हैं तो वो आपके चैनल को देख सकता है पब्लिकली, चाहे वो दुनिया के किसी कोने में हो, और आप उसे ब्लॉक कर देते हैं तो भी वो आपके वीडियो को या फिर आपके चैनल को देख सकता है। तो ब्लॉक का सिर्फ यूट्यूब के अंदर मतलब यही है कि आप अगर उसे ब्लॉक करते हैं तो वो आपके यूट्यूब वीडियोस के अंदर कमेंट नहीं कर पाएगा, लेकिन देख सकता है और लाइक और डिसलाइक कर सकता है। तो इसका सॉल्यूशन ये है कि अगर आप चाहते हैं कि वो आपके वीडियो के अंदर कमेंट ना कर पाए तो बस आपको क्या करना होगा, आपको क्रिएटर स्टूडियो के अंदर जाना होगा और आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको कमेंट का ऑप्शन मिलेगा। तो आप जिस भी व्यक्ति को यहाँ पे चाहते हैं कि वो आपके वीडियो के अंदर कुछ भी कमेंट करता है तो वो कमेंट किसी भी व्यक्ति को ना दिखाई दे, तो आप यहाँ से इसे हाइड कर सकते हैं। या फिर आप इसके चैनल पे चले जाइए और चैनल पे जाने के बाद आप इसे यहाँ से डायरेक्टली ब्लॉक कर सकते हैं और इसके बाद वो कोई भी कमेंट करता है आपके वीडियो के अंदर तो वो कमेंट किसी भी व्यक्ति को शो नहीं होगा। तो ये एक सॉल्यूशन है। तो दोस्तों अगर आपके वीडियो के अंदर व्यूज नहीं आ रहे हैं तो इसका सिंपल सा मतलब है कि आपके वीडियो में जो आप थंबनेल लगाए हो उसका क्लिक थ्रू रेट अच्छा नहीं है, साथ ही आपके वीडियो के अंदर वॉच टाइम सही नहीं है और उस पर ऑडियंस रिटेंशन अच्छा नहीं आ रहा है। तो अगर आप अपनी वीडियो को वायरल कराना चाहते हैं या फिर आप चाहते हैं कि उस पर अच्छे खासे व्यू आए तो आपको सिंपल सा फॉलो करना होगा। जो मैं कल वीडियो बनाया था आप उसको देख लीजिए। वैसे यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ कि आपको क्या करना होगा, आपको अच्छा खासा थंबनेल बनाना पड़ेगा, क्लिकेबल थंबनेल बनाना पड़ेगा, जिससे आपके वीडियो को कोई देखे तो उस थंबनेल को जब देखे तो वो उसको क्लिक कर दे और उसको देखना शुरू कर दे। तो इससे आपकी वीडियो वायरल होने की संभावना बढ़ती है अगर आपका क्लिक थ्रू रेट अच्छा होता है। और दूसरी चीज, अगर आपकी वीडियो बहुत अच्छी है, उस पर ऑडियंस रिटेंशन बहुत अच्छा आएगा, उस पर वॉच टाइम अच्छा आएगा, तो इससे आपकी वीडियो वायरल ही जाएगी। अब दोस्तों आपके मन में एक सवाल उठ रहा होगा कि अगर लाइक या डिसलाइक से कोई फर्क नहीं पड़ता तो फिर बड़े-बड़े यूट्यूबर या जितने भी यूट्यूबर हैं उनमें से मैक्सिमम लोग ये क्यों बोलते हैं कि प्लीज आप हमारी वीडियो को लाइक करिए। तो लाइक करवाने का सिर्फ इतना मतलब है कि अगर आप किसी के वीडियो को लाइक करते हैं इसका मतलब ये है कि आपको वो वीडियो पसंद आ रही है। मतलब अगर आप डिसलाइक करते हैं किसी की वीडियो को तो उससे उसे थोड़ी सी उसका मोरल डाउन होता है, और लाइक करते हैं तो उसको एक प्लस पॉइंट मिलता है कि चलो आप फिर से वीडियो बनाते हैं, अच्छी वीडियो थी, लोगों ने लाइक किया है। तो बस इसका इतना ही मतलब है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो आप इसे लाइक कर दीजिए, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करें और मन में किसी प्रकार का कोई भी सवाल है तो आप कमेंट करिए, उसका मैं रिप्लाई आपको जरूर दूंगा या फिर उसके बारे में मैं आपको वीडियो बना के दे दूंगा। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।